सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पासके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से चीक है तो ये वीडियो आप दोस्तों पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि इस वीडियो में आपको हर एक वो कोश्चन बताने वाले हैं जो कम्यूकेशन के अंदर हर बार रिपीट हुआ है चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कम्यूकेशन के अंदर सभी टोपिक के वारे में कि कौन कौन से कोश्चन रिपीट होते है और ऐसे कौन से कोश्चन है जो आगे भी आने की संभावना है जो हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है यह देखे दिसंबर 2012 में कौश्चन आया है कौश्चन नमबर एक अंग्रेजी सब्द कम्यूकेशन की उत्पतिक के इन सब्दों से हुई है यह हमें बताना है तो इसका अंसर है दोस्तों कम्यूस और कम्यूकेर यह हमें ध्यान रखना बहुत जरूरी है क्योंकि इंपोर् कॉश्चन है अब यह कोस्ट नमबर घ्री आतमा और पुर्वजो से बात् चित करने को क्या कहते है यानि कि जो पने आप में यानि कि जो भूत वगरे उनसे बात्री पूर्चित करते तो उसको क्या कहते है किस तरह का कम्यूकेशन होता है इसाम कहते हैं और इसके Transpersonal Communication कहेंगे ठीक है तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना क्यूंकि एक वर ऐसे भी कोश्चन आया था कि एक मनोच चिकत सक है वो दूसरे इंसान से बात करने की कोशिश कर रहा है तो उसे किस तरह का Communication कहेंगे तो उसका अंसर भी Transpersonal Communication था तो इसलिए हमारे लिए काफी जरूरी है और आगे देखते दोस्तों आगे किस तरह से इसमें से कोश्चन आये हैं और कौन से कोश्चन हमारे लिए Important है अब देखिए मैंने हर एक जो कोश्चन है अलग अलग टाइप से उनको मारक किया ये जो कौश्चन है हमारा कौश्चन मेर नो ये हमारा सहिंद समबर डिशमबर 2019 का कौश्चन है और अगे हम देखते दोस्तों अब यह देखिए दोस्तों सेप्टमबर 2013 का कोश्चन पेपर है इसके अदर इन्होंने घ्रैप wine communication की बात की है question number 3 आप देख सकते हैं और graph wine communication हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है इसके बारे मैंने detail में वीडियो बलाई हुई है वो वीडियो आप देख सकते हैं लिंक आपको video description box में मिल जाएगा और graph wine communication बाद में भी repeat हुआ है और अब भी repeat हो सकता है तो यह हम देखते कि किस तरह से आगे repeat हुआ है और आगे हम देखते दोस्तों की type of communication में किस तरह से question आते हैं अब यह देखिए दोस्तों यह है हमारा question paper देख लेते हैं December 2014 का question paper है इसके इंदर question number four देखी एक स्त्रोथ से एक साथ सूचनाई परसावित करता है यानि कि एक स्त्रोथ है जैसे की radio है रेडियो के जवारा बहुत से लोगों को सूचनाई दी जाते तो उसे हम किस तरह का communication कहेंगे इसका अंसे दोस्तों जन संचार communication इसके बारे में भी मैंने आपको बताया हुआ कि मास communication किस तरह का communication होता है और आगे हम देखते दोस्तों आगे ये देखी ये हमारे पास है जून 2014 का question paper है इसके अंदर ओपचारिक और अनपचारिक यानि कि informal और formal communication के बारे मैंने आपको बताया था और इस तरह के जो question होते ना दोस्तों अभी कथन कथन तरक वाले कोशन ये काफी हमें confuse करते लेकिन इतने confusing question नहीं होते बस थोड़ा सा हमें सोचने समझने की जरूरत होती है अब ये question देखना मैं आपको इनका अभी कथन क्या है место उब चारिक समप्रेशन और लाचिला होना चाहिए अब देखी सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए दोस्तों की उपचारिक kishान कि कहते हैं उपचारिक का मतलब होता है दोस्तों जो formal communication होता है जो संस्था बगरा के अंदर होता है एक बोस अपने करमचारियों से करता तो उसे हम क्या कहते है फॉर्मल कम्यूकेशन कहते हैं जिसके अंदर नियम काईदे कानून होते हैं तो वो जो कम्यूकेशन है उपचारिक कम्यूकेशन तवरित और लचीला होना चाहिए ये इसका अ दूसरे तरक के अंदर इसने क्या का है कि जो अपचारिक कम्मिकेशन है वो एक योजराबंद तरीके से होता है और वयवस्थित परवा होता है यानि कि उसके अंदर एक फोलो होता है सही तरीके से होता है तो इन दोनों में से कौन सी बात सही है कौन सी गलत है यह हमें बताना मस्ति में काम करेंगे तो जितने भी करम चाहिए वो सही से काम नहीं करेंगे और वो ignore करने लगेंगे चीजों को इसलिए हमारा जो संस्था के अंदर communication है वो योजनाबन तरीके से होना चाहिए और अच्छे तरीके से होना चाहिए तो इस तरीके से आप बिलकुल आसानी से कहे सकते हैं कि जो A है A option गल्थ होगा और इसका जो R है वो सत्य होगा तो इस तरह से आप आसानी से question कर सकते हैं बस थोड़ा सा समझने की आपको जरूरत है और आगे हम question देखते हैं दोस्तों किस तरह से आते हैं अब यह देखें दोस्तों यह हमारा फिर से grapevine communication आ गया यह देखिए यह एक ब्रेट माप को दिखा रहा हूं June 2015 का question paper है और इसके अंदर देखिए हमारा question number यह देखिए question number 22 the term grapevine is also known as grapevine communication किस से भी जाना जाता informal communication यह मैंने बताया था कि grapevine जो होता है वो कभी यह जैसे एक वंदे के पास information है इसने यहाँ पे दी इसने यहाँ पे दे दी इसने यहाँ पे दे इसने यहाँ पे तो एक गुच्छे की तरह है जो communication होता है उसे हम क्या कहते है ग्रैप वाइन कहते है और वो informal communication होता है उसके अंदर कोई भी नियम काईदे कानून नहीं होते और आगे दोस्तों the communication in the communication the language is communication हम कर रहे हैं संचार कर रहे हैं अगर उसके अंदर भासा हो तो उसे हम किस तरह का communication कहेंगे तो उसे क्या कहेंगे हम दोस्तो verbal communication यानि कि साबदिक communication उसे हम कहेंगे verbal और non-verbal communication में से काफी question आते हैं दोस्तों यह हमें स purushen जरूरत है और आगे हम देखते हैं किस तरह से question repeat होते हैं यह देखे हैं यह हमारा question number 20 और paper देख लेते है prefer कौन सा ही है हमारा दिसंबर 2015 का कोशन पेपर है और इसके अंदर ये देखिए कोशन नमबर 20 20 में मैं आपको हिंदी में भी दिखा देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए अब देखिए वानी के वज़ाए आवाज के पहलू को ध्यान से जाना जाता है यानि कि जो हम बोल रहे उसको छोड़ कर जो हमारे बोलने का तरीका है उसको हम किस लेंग्वेज के अंदर काउंट करते तो उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों उसे पारा लेंग्वेज कहेंगे यानि कि जो आवाज को हम कभी उंचा कर लेते कभी धीमा कर लेते अलग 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 प्लास्रूम कमणिकेशन, कंशाइडर ऐज, यहनि कि जो हमारे attitude है, action है, जो action हम कर रहे है, appearance है, हमारे उपस्थित होने का तरीका, वो किस तरह का communication होता है, दोस्तों, वो होता है, हमारा non-verbal communication होता है, मैंने आपको बताया था कि variable communication क्या होता है जिसके अंदर हम सब्दों का यूज करें किसी को बॉल के बताया किसी को लिख के कोई संदेश पहुँचाए तो वो हता है और जो communication जिसमें सब्दों का यूज ना हो उसे हम क्या कहेंगे non-verval communication कहेंगे और आगे हम देखते दोस्तों ये देखी ये हमारा आ गया horizontal and vertical communication ये भी एक type है communication का इसमें से भी काफी question आते हैं एक ऐसी संस्था जहां लोग समान प्रिस्थिती की है अब देखे मैंने आपको बताया था कि जहां पर एक कलर्क है कलर्क से बात कर रहा है चपड़ासी है चपड़ा communication कहते है ठीक है और जो ऊपर से नीचे जो होता है यानि कि एक बहुत है चपड़ासी से बात कर रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे उसे कहेंगे vertical communication यानि कि ऊपर से धीरे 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 जब नीचे संदेश आता तो उसे हम क्या कहते है और आगे हम देखते दोस्तों आगे कौन से question important है हमारे लिए जो December 2019 के अंदर आ सकते हैं अब ये देखें दुवारा से फिर non-verbal communication के बारे हैं पूछ लिया और ये देखते हैं question paper देखते हैं ये देखी ये हमारा August 2016 का question paper है और इसके अंदर देखे हमारा question number ये है question number 15 इसके अंदर इन्हों ने कहा है कि figure out the component of non-verbal communication इन में से हमें ये बताना कि कौन से ऐसे तताव है जो non-verbal communication के अंदर आते हैं non-verbal communication यानि कि इसके अंदर सब्दों का use ना हो अब देखें option number 4 है facial expression चहरे के how भाव है उसमें कोई भी सब्द यूज नहीं होता kindness kindness के बारे में भी मैंने आपको बताया है अगर आप detail में जान रहे हैं दूर रहे रहे हैं तो इस तरह का क्या होता कि उसके अंदर भी किसी भी सब्द का use नहीं होता तो इसका बिल्कुल सही answer होगा दोस्तों option number 4 यानि कि normal communication के अंदर यह यह चीजे आएगी और आगे हम देखते दोस्तों आगे किस तरह से question आये हैं हमारे अब देखिए इसके अलावा भी और काफी question है जैसे यह मैंने pink किया और इनके उपर भी हम बात करेंगे अभी हम बात कर रहे हैं ताइप of communication में किस तरह से question repeat हुए हैं और इन में से कौनशे question हमारे लिए important है उनके बारे में हम बात कर रहे हैं अब यह देखिए यह आप आगया साइद यह question number 25 25 number question nonverbal communication is consider अब nonverbal communication को हम किस तरह से देखते हैं यह हमें बताना है अब आपने देखा दोस्तों nonverbal communication से किस तरह से question आ रहे हैं nonverbal communication को हम informal communication कहते हैं अब सबसे पहले इन दोनों चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए nonverbal nonverbal के बारे मैंने आपको काफी बार बता दिया जिसके अंदर सब्दों का use ना हो और informal होता है जो अनुप चारिक हो जैसे हम एक दोस्त के साथ बातचित करते हैं प्रिवार के दोस्तों प्रिवार क लोगों के साथ बात करते हैं तो इनके साथ हम कैसे बात करते हैं कि जैसे इनके गुसा भी हो जाते हैं इनसे प्यार भी करते हैं और इनसे हसी मजाक भी करते हैं तो वो क्या होता है informal communication होता है और लेकिन एक बोस्त के साथ हम बातचित करते हैं हमारे बातचित करने का हम बोस दोस्तों कि आगे किस तरह से question हमारे लिए important है आगे देखे type of communication के अंदर हमारे यह देखे जून दोहुजार जून दोहुजार 19 का question paper है 24 तारिक को जो हुआ था इसके अंदर देखी यह कह रहा है कि honey we convince the other बीज यानि कि एक जो मध्धू मख्य है वो dance करके दूसरी मध्धू मख्यों को convince करने की कोशिश कर लिया तो उसे हम किस तरह का communication कहेंगे उसे कहेंगे हम दोस्तों group communication कहेंगे तो इस तरह से आप देख सकते कि एक communication टाइप मेंसे किस किस तरह के question आ रहे हैं और अब यह देखे वीचोदा following is a function of mass media mass media का क्या मतलब होता है वो हमें बताना यह जो 2019 में question आया है तो इसका जो answer है दोस्तों इसका answer है यह transmit culture यानि कि एक culture का जो फैलाओ कहे सकते हम यह function होता है mass communication का और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से question repeat हुए है communication के अंदर एक दूसरा topic करते हैं उसमें हम देखते हैं किस तरह से question repeat हुए है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे ना तो इस वीडियो को like जुरूर किया करो यार इससे हमारा उच्छा बनता है और आगे हमें प्रेरणा मिलते कि आगे भी आप सभी के लि देना और दोस्तों इस वीडियो को शेर जरूर करना जहां जहां भी होसके अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर करना और चलिए दोस्तों अब हम और question देखते हैं जो communication के अंदर काफी important है हमारे लिए और repeat भी हुए है यह देखिए दोस्तों हमारे पास December 2012 का question paper है और इसके अ के अंदर जो हम संचार कर रहे हैं उसके अंदर बच्चे को सिख्षया भी मिलनी चाहिए और entertainment भी होना चाहिए दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं theoretical videos देते हैं इसके सासा दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नंबर पर contact कीजिए और यही question में आपको आगे भी दिखाता हूं कि किस तरह से repeat हुआ है हमारे पास और यह देखिए यह हमारा है यह हमारा है दोस्तों question paper June 2013 का question paper है और इसके अंदर आप देख सकते question number 14 किसी सिक्षप का कक्षा में संप्रेशन किस सिधान्त पर आसरित होता है तो इसका answer भी क्या आएगा दोस्तों option number V add entertainment इसका answer आएगा तो अब भी इसके आने के संभावना है दोस्तों तो इस question को आप थड़ा ध्या ज़्यादा important है दोस्तों ये question आया है घुमा फिर आके पूछा है अब देखिए इसने क्या का है कि संप्रेशन पर क्रिया यानि की communication का जो process हो किस तरह से होता है यह हमें बताना है और मैं इसको English में दिखा देता हूं दोस्तों ताकि आपको अच्छे से ये question समझ में आ जा अब देखिए इसको थोड़ा सा घुमा के किस तरह से दे सकते है वो examiner communicator की जगे हो कह सकते है कि sender कह सकते है sender message medium receiver receiver रहेगा और effect की जगे हो कह सकते है feedback तो इस तरह से हमें पता होना चाहिए एक असान भासा में पता होना चाहिए कि सबसे पहले हमारे पास message भेजने वाला ह चाहिए उसके बाद में एक message होना चाहिए हमारे पास उसके बाद में medium कोई साधन होना चाहिए और उसके बाद receiver प्राप्त करने वाला होना चाहिए और उसके बाद क्या effect पढ़ाया उसने क्या feedback दिया यह इसकी पूरी process होती है दोस्तों तो यह चीज हमें ध्यान में रखन है यह हम question paper देख लेगते हैं यह हमारा कौन सा है यह है दोस्तों हमारा December 2013 का question paper है और इसके अंदर हमारा question number 7 1 एक मिनट प्रूपी दोस्तों है हमारा question number 7 हाई यह रहा कक्ष्या संचार में समानने तक क्या माना जाता है कक्ष्या का जो संचार है उसे कि तरह का माना जाता तो इसे हम क्या कहेंगे दोस्तों इसे संग्यानात्मक संचार इसे हम कहते है कोगनेटिव यानिकि जिसके लिए से में भी देख सकते कि क्लास्रूम कम्म्यूकेशन इस नॉर्मली कंसाइडर्ड एज कोगनेट्व कम्यूकेशन तो दोस्तो इस तरह ऐसे आप देख सकते कि किस तरह से कोशन हमारे लिए इंपोर्टेंट है और यही कोशन मैं आगे भी दिखाऊँगा आपको कि किस तर इसी जरूरत है यानि कि एक व्यक्ति मैसेज भेज रहा है बी को मैसेज भेज रहा है ठीक है अब बी ने मैसेज लिया और बी दोवारा इसको मैसेज भेज रहा है ठीक है यानि कि यह पहले क्या था रिसीवर था अब यह क्या हो गया सेंडर हो गया तो इसे हम क्या कहेंगे इ क्याने कि यहां पर उत्तर दिया जा रहा है एक इंसान दूसरे इंसान की बातों का उत्तर देरा दूसरे हम क्या कहेंगे और आगे हम देखते दोस्तों आगे किस तरह से question repeat होएं यह देखे यह हमारा December 2014 का question paper है इसके इंदर question number two सिक्सक कक्षा में एक सब्द एक संदेश सब्दों है चित्रों में भेज़ता है विद्यार्थी वास्ताओं में है विद्यार्थी हमें बताना कि क्या है डिकोडर है अब यह देखे जो टीचर है वो संदेश भेज रहा है और जो बच्चे है वो उसे संदेश को ग्रहन कर रह यानि कि जो message को decode कर रहे हैं अपनी भासा में समझने की कोशिश कर रहे हैं तो बच्चों को क्या कहेंगे हम decoder कहेंगे यह दोस्तों यह हमारे लिए question काफी important है इन्हीं में से question घुमा फिरा के दे सकते हैं और आगे हम देखते दोस्तों आगे हमारे लिए important question कौन से है यह दो 2012 से लेकर June 2019 तक हमने PDF बना रखिया है तो आप इन question को करके बिल्कुल असानी से पता कर सकते कि यह से कौन से question है जो बार बार repeat हो रहे हैं तो इनकी हमने कुछ समान्य कोश्ट भी रखिए दोस्तों वह आप देके ले सकते हैं या फिर आप हमारा paid group जोइन कर सकते हैं अब य देखिए यह चीज मैंने आपको अच्छे से समझाई थी कि जब verbal और non-verbal communication यानि कि साब्दिक और ऐसाब्दिक के संचार दोनों कंट्रा डिक्री यानि कि दोनों के अंदर वैवधान उत्तपन हो जाए तो किस पर हम विश्वास करेंगे नोन वरवल कम्निकेशन पर हम विश्वास करेंगे अब देखिए इसके अंदर क्या है कि जैसे दो बच्चे आपस में लडाई कर रहे हैं और टीचर कलास में आ जा हाओ भाओ उनकी आँखों को देखेगा तो उन सभी से हम अंदाजा लगा सकते कि कौन सा बच्चा है वो गलत है वो कौन सा सही है यानि कि नोन वरवल कम्निकेशन से हम काफी अब तक पता कर सकते हैं और ये कोशन दो बार आ चुका है दोस्तों इसको दूसरी बार घ्मा फ कोशिश करना दोस्तों ये कोशन है ना यही हमें मार खाते इनी कोशन में मार खाते अब देखे किसी कक्षा में सत्थानिक सरव्य पुन प्रस्थुति की वज़े से विद्यार्थियों का निमनलेकित में से क्या घट सकता है अब इसका मतलब क्या है दोस्तों इसका मतलब य रहा है बच्चे उसको सुन रहे तो उससे क्या होगा या फिर क्या होगा अब देखिए इसे को्षिन पड़ी है कि या घट सकता है क्या घट सकता है यह हमें बताना है ठीक किसी चीज़ को बार बार रिपीट करने से क्या decrease हो सकता है वो चीज़ हमें बतानी है अब क्या decrease हो सकता है सिखसक के परती आदर decrease हो सकता है यानि कि जो इज़त करते हैं वो कम हो सकते हैं उतकरश्टा के परती प्रेरिणा यानि कि जो प्रेरिणा वो कम हो सकती है प्रयोद योगी कि मेरूची यानि कि जो टेक्नोलोजी है उसमें जो रूची वो कम हो सकते हैं तो इसका अनसर ये होगा दोस्तों अद इसे समझाता हूँ आपको अब देखें बहुत में संग्यानात्मक भार का मतलब क्या होता है कि कोई चीज हमें समझ में नहीं आ रही ठीक है और वो हमारे लिए एक burden बनी हुए कि यह पता नहीं क्या है किस तरीके से है तो वो एक बोज बना हुआ है ठीक है हमारे लिए लेकिन कोई चीज हमें बार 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 रिपीट की जाएगी तो जो वो भार है जो हमारी समझ से है उसमें कमी आएगी वो हमारा जो समझ वो विक्सित होगी और जो ए समझ की जो चीज जो हमें समझ नहीं आ रही वो दिरे दिरे कम होती जाएगी तो इस कोशन को इस तरह से समझने की कोशिश करना और दोस्तों अगर किसी भी दोस्त को इ यह हमारा question number 18 है और यह question paper देखते जुलाई 2018 का question paper है अब यह देखे कथन अभी कथन के जो question होते हैं उसके इंदर student काफी confused हो जाते कि इस cancer क्या आएगा कैसे आएगा इसे हम समझने की कोशिश करते हैं अब देखे कक्षा में कुशल ढंग से संप्रेशन करना एक सववाबिक अक्षमता है यह कह रहा कि क्लास के अंदर जो communication किया जाता है वो एक natural चीज है यानि कि अच्छा कुशल ढंग से अच्छे तरीके से communication किया जाना क्या एक natural प्रकिरिया है यह हमें बताना यह यह कह रहा है अपने कथन में अब दूसरा तरग है कक्षा में प्रभावी सिक्षन के लिए संप्रेशन प्रकिरिया का ज्यान आवश्यक है अब यह देखे दोनों चीज़े इन्हों ने दिये यह हमें बताना कि कौन सी सही है और कौन सी गलत है अब देखे सबसे पहली बात है option number A अभी कथन A कक्षा में कुसल धंग से संप्रेशन करना यानि कि कक्षा में सही तरीके से कम्यूकेशन करना एक सवभाविक प्रकिरिया यानि कि एक natural प्रकिरिया है नहीं यह बिलकुल गलत बात है यह एक natural तरीका नहीं है दोस्तों यह हमारे अपने अंदर ले के आना प कक्षमता नहीं होती है natural चीज नहीं होती हमें अपने अंदर ले के आनी पड़ती है और दूसर यानि कि option number A वो तो हमारा गलत हो गया option number 2 देखते है और कक्षा में प्रभावी सिक्षन के लिए संप्रेशन प्रकिरिया का ज्यान आवश्यक है यह बात इसकी बिलकुल सही है कक्षा में अगर हमें effective class लेनी है effective teaching करने तो उसके लिए हमारे पास क्या है संप्रेशन प्रकिरिया का ज्यान होना आवश्यक है यानि कि हमें किस तरह से बात करनी है क्या करना है उसका ज्यान होना हमारे लिए बहुत ज्यादा जुरूरी है तो इसका जो answer है दोस्तों वो हो content है हमारे लिए अब यह देखिए यह है हमारा sequence of decoding process communication यह देखिए मैंने आपका बताया था ना कि जो communication की process है उसके अंदर किस तरह से question आते है वो हमारा यह question है अब यह देखिए यह बात कर रहा है decoding process की बात कर रहा है दोस्तों यहाँ पर हमें समझने की जरूरत है decoding अब देखिए encoding और decoding का क्या मतलब होता है यह मैंने आपको पहले भी बताया वीडियो है लेकिन फिर भी म आपको बता देता हूँ देखिए encoding का मतलब क्या होता है encoding का मतलब यह होता है कि कोई भी हम message देना चाह रहे हैं जैसे कि कोई English में book है हमारे पास और हम उसमें English की book में कोई अच्छी बात है वो हम गाओं वालों को समझाना चाह रहे है तो वो चीज समझाने के लिए हमें English क जो message है उसको गाओं की language में convert करना पड़ेगा क्यूंकि गाओं के जो व्यक्ति है वो ज्यादा समझ नहीं पाएंगे अगर हम उनके सामने English बोलेंगे तो ठीक है तो उनकी हिसाब से जो हम message convert करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं encoding कहते हैं उसे क्या कहते हैं encode करना कहते हैं और समझाई अब क्या हुआ कि घर के अंदर एक इंसान है पढ़ा लिखा इंसान है उसको हिंदी में सारी की सारी बात समझ में आ गई अब उसको ये बात अपने दादा को समझानी है ठीक किसे समझानी है अब देखी इसने जो बात लिए वो हिंदी के अंदर लिए अब इसे सम करेगा गाओं की language में समझने की कोशिश करेगा और फिर आगे समझाने की कोशिश करेगा यानि कि decoding का मतलब क्या होता दोस्तों जो information हमारे पास आई है उसे हम अपनी भासा में समझने की कोशिश करें उसे हम क्या कहते है decoding और जो भासा में किसी को समझानी है उसको हमें उस language विज में convert करने को क्या कहते है encoding कहते हैं ठीक है तो मैं उमीद करता हूं आपको ये बात समझ में आई होगी तो अब यहां पर बात आ रही है कि decoding process होता है वो क्या होता है वो हमें बताना है अब देखिए इसने दिया है decoding process में option number four sensory involvement में एक नट रुकि दोस्तों sensory involvement सबसे पहले sensory involvement फिर है interpretation फिर है evaluation और फिर है feedback अब देखिए sensory involvement सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम अपने sense जो है उसके इंसार उसको ग्रहन करने की कोशिश करते हैं अब देखिए कोई वी information आई है तो उसे हम अच्छे तरीके से अपने कानों से प्रहन की कोशिश करते हैं उसके बाद interpretation interpretation यानरी कि उसे हम अपने से समझने की कोशिश करते हैं ठीक है उसे समझने की कोशिश करते है उसके बाद evaluation evaluation का मतलब है कि अब हमने उसको समझ लिया अब हम evaluate करते हैं क्या ये चीज सही है क्या ये गलत है और इसके अंदर गलत है तो क्या है यानि कि उसकी पूरी चान बिन करते हैं क्या सही है क्या गलत है evaluate करते हैं उस चीज को करते हैं उसके बाद वे feedback यानि कि हमने कोई चीज सुन ली हमने देखा भी नहीं यह चीज इसके अंदर गलत है यह बात ऐसे नहीं होनी थी उसके बाद हम क्या करते हैं उसे feedback देते हैं जिस इंसान के पास से हमारे पास वो knowledge आई है उसको हम बताते हैं नहीं यह जो बात तुम हम आपको समझा रहा हूं कि जो question है वो गुमा फिरा के दिये जाते हैं इसलिए हमारे हमारे लिए old paper PDF करना बहुत ज्यादा जरूरी है और अब हम देखते दोस्तों आगे हमारा question कोई है तो अब यह देखे यह हमारा question number 23 यह paper देख लेते हैं paper हमारा साइद जून दिशंबर 2018 का question paper है और इसके अंदर यह देखे question number 23 23 तेश नंबर question है एसरेशन यानि कि कथन अभी कथन अभी कथन है यह हमारा teacher communication is central to classroom management अब यह बात हमें बतानी है कि क्या classroom management के central में होता है और दूसरा है हमारा teacher communication behavior should not be used to regulate the classroom behavior of student अब देखे यह दोनों बात हम समझने की कोशिश करते है सबसे पहला ए नंबर पर इन्होंने दिया है teacher communication is central to classroom management अब यह कह रहा कि जो teacher communication कर रहा है वो classroom की पूरी management संभालने में काम आता है यह बात इन्होंने कही है teacher communication पूरी class के class की management संभालने में काम आता है अब दूसरे our reason इन्होंने दिया है teacher communication behavior यानि की teacher जो communication कर रहा है उसका behavior उसका वैवार जो है should not be used to regulate the classroom behavior अब इसके कहने का मतलब क्या है कि जो teacher जो behavior कर रहा है वो classroom के behavior को change नहीं करता यह बात कहरा तो आप खुद बताइए अगर कोई teacher है वो बहुत प्यार से पढ़ा रहा है तो क्या होगा class का जो behavior है वो भी बिल्कुल गुस्य में पढ़ाता है तो क्या होगा सभी बच्चे उससे ड्रेंगे और class का जो माहूल है वो बिगड जाएगा तो इससे क्या होगा दोस्तों जो आर जो reason है वो हमारा गलत हो जाएगा यह गलत कैसी होगा क्योंकि teacher का जो communication VAO है वो class के communication VAO को effect करता है और इसक दोस्तुरे से आप बिल्कुल असानी से कौशन का आशर दे सकते है दोस्तों गथन अभी कथन के जो answer हो भी बिल्कुल असान होती है बस हमें थोड़ा सा समझने की कोशिस करनी होती है और आगे हम देखते दोस्तों आगे ये कोशन हमने करवा दिये हैं ये भी करवा दिये हैं और ये कोशन भी हमारे करवाए हैं हमने और अब हम एक कोशन और है वो और देखते दोस्तों ये देखिए दोस्तों ये हमारा 21 जून 2019 को कोशन आया था इसके अंदर हमें बताना है कि communication element है उनकी क्या क्या process होते है क्या क्या काम होते है वो हमें बताना है और इसके अंदर देखिए sender वही बात जो मैंने आपको पहले बताए थे कि sender receiver message medium ये सारी चीज़े है और जो हमारे सरीर के अंदर जो चीज़े है वो किस तरह से related है वो हमें बताना है अब देखिए सबसे पहला है इसके अंदर sender है sender और अपने जो सरीर है उसके अंदर कोन हो सकता है sender सबसे पहले sensory organ सबसे पहले हमारे सरीर के अंदर क्या आता है दोस्तो sensory organ आता है इसका मतलब कि अब देख बहुत है, अब देखिए, जैसे हमारे वह सुनका टीका लगाए जाता है इंजेक्शन लगाये जाता है जिससे हमें दर्द नहीं होता जैसे हमारा काफी बार एलाज किया जाता operation के अंदर तो हमें बिल्कुल भी दर्द नहीं होता क्यों वो इंजेक्शन लगा देते हैं तो तब क्या है कि हमारे sensory organ वो काम करना बंद कर देती है तो हमारे सरीर के अंदर जो सबसे पहला message send करने का काम करता है वो sender जो होता है sensory organ होता है अब देखिए आगे है हमारे पास receiver यानि कि जो हमने हमारे sensory organ ने message send करने का काम किया वो किस के पास पहुंचेगा वो पहुंचेगा हमारे brain के पास हमारा जो दिमाग है उसके पास वो message पहुंचेगा और उसके बाद में है message message क्या होगा यानि कि electromagnetic impulse यानि कि electromagnetic wave उनके पास पहुंचेगी जो हमारा message होगा वो किस form में होगा electromagnetic wave के अंदर होगा और medium medium क्या होगा दोस्तो हमारे सरीर के अंदर वो होगा the central nervous system हमारे सरीर के अंदर जो तंत्री का तंतर होता है यानि कि central nervous system होता है उसे हम क्या कहेंगे medium कहेंगे हमारे सरीर का तो इस तरह ऐसे ये हमारे सरीर के अंदर बताया है कि communication process किस तरह से होता है तो इस तरह से दोस्तों जो question है वो घुमा फिरा के दिया जाता है हमें बस समझने की जरूरत होती है और इसके अलावा हम देखते दोस्तों अगर कोई और question important हुआ तो मैं आपको देखता हूँ अब देखिए दोस्तों हमारे पास communication में एक बहुत ही ज़्यादा important topic रहे गया उस पे भी हम बात कर लेते हैं अब देखिए वैसे तो ये हमारा नया topic add हुआ है लेकिन इन में से question पहले भी आज चुके मैं आपको दिखा रहा हूँ ये देखिए हमारे पास June 2013 का question paper है और इसके अंदर मैं question number आपको दिखाता हूँ हमारा English के अंदर देखिए ये हमारा question number 13 है communication why new media such as computer, tele shopping, internet and mobile tele phony is a drum यान कि internet के दवारा जो हम communication करते हैं इसे की chat करते, facebook पे chat करते, whatsapp पे chat करते तो उसे हम किस तरह का communication कहेंगे तो इसे हम कहेंगे दोस्तों interactive communication यानि कि हम interact हो रहे एक दूसरे के साथ ठीक है और इसी में हम देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से question आया है यानि कि 18 के अंदर दिसंबर 2018 में और जून 2019 में किस तरह से question आया है और ये हमारे लिए किस तरह से important है वो भी मैं आपको पूरी detail में आपको बताने वाला हूँ ये topic हमारे लिए करना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा उमीद है इसमें से एक question जुरूर आएगा ही आएगा और अब हम देखते दोस्तों हमारा question में आपको दिखाता हूँ December 2018 का question paper है उसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ एक minute रुकिए ये है हमारा हाँ ये देखे दोस्तों ये है हमारा December 2018 का question paper है और इसके अंदर इन्होंने दोबारा फिर ये पूछ लिया कि यहाँ पे ये तीनो type दिया है linear communication दिया है एक minute रुकिए यहाँ पे ये देखे इन्होंने linear communication interactive communication और transactional communication यहाँ पे इन्होंने दिया है तो इसमें हमें बताना है दोस्तों इनमें से कौन सा option सही होगा अब देखे हम एक एक चीज को समझने की कोशिस करते हैं और उसे पहले एक चीज मैं आपको बता देता हूँ इन्होंने जो UGC ने जो answer इसका A दिया दोस्तों ये answer मेरे को बिल्गुल सही नहीं लग रहा है तो मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूँ कि इसका answer क्या होना चाहिए और UGC ने क्या दिया ये दोनों चीज आपको मैं समझाने की कोशिस करूँगा अब देखे सबसे पहले हम बात करते हैं कि linear communication क्या होता है दोस्तों एक सीधी रेखा के अंदर चले और जिसके अंदर feedback ना के बराबर हो और अगर feedback हो तो भी वो क्या है कि काफी लेट समय बाद में आए तुरंत feedback ना आए उसे हम क्या कहते है linear communication कहते हैं और आगे दोस्तों interactive communication के अंदर होता है दोस्तों हम interact हो रहे एक दूसरे के साथ यानी कि अपनी बात बता रहे हैं अगला हमें जवाब दे रहा है और फिर हम बात बता रहे है वो जवाब दे रहा है यानि कि बारी बारी से हम कम्यूकेशन कर रहे हैं उसे हम क्या कहते हैं इंट्रेक्टिव कम्यूकेशन कर रहे हैं यानि कि एक दूसरे के साथ इंट्रेक्ट हो रहे हैं अब दोस्तों ट्रांजेक्शनल कम्यूकेशन अब देखें ट्रांजेक्शनल कम्यूकेशन के अंदर जैसे मैं कर रहे हैं तो उसके अंदर हम बोल सकते हैं और या फिर जैसे टेवल की उपर बैखे चार दौस्तों एक दूसरे से बादस्थित कर सकते हैं तो उसके अंदर क्या रहता है transactional communication होता है वह ठीक है ये सारे हैं हमने समझ ली अब हम सबसे पहला जो option है इन्हों ने कहा है कि member है जो किसी की संस्था के अंदर member हो सकते हैं उनको एक theme दी जाती है और उन पे अपने decision देने के लिए बोला जाता है ठीक है यानि कि एक theme दे दी किसी की जैसे mail कर दिया सभी को आपकी ये theme है इस पे आपको दो मिनिट बोलना है या फ teacher in the class present a structure content एक जो class है उसके इंदर जो teacher है वो अपने जो पूरा का पूरा lecture दे रहा देते जारा देते जारा यानि कि structure content present कर रहा है वो ठीक है option no.3 समझते है दा principle of a college hold the staff meeting for understanding their problem जो principle है college का उसने सभी staff को बुलाया एक meeting करने के लिए और उनकी समस्याओं को सुनने के लिए अब हम अगला देखते दा teacher and student in a college on a rampage जो student और teacher है जो teacher और student है वो rampage के उपर चलते हुए जा रहे हैं अब देखिए अब इन में से बताईए कौन सा option किसमे होगा और मैं इसके में आपकी help करता हूँ अब देखिए सबसे पहले हम देखते कि a teacher in classroom present a structure content एक teacher है वो class के अंतर अपने presentation दिए जा रहा है देखते जारा है तो वो क्या होना चाहिए दोस्तों वो होना चाहिए हमारा linear communication होना चाहिए जैसे मैंने आपको बताया था कि linear के अंदर एक line के अंदर सीधा communication होता है उसके अंदर feedback ना की बराबर होता है feedback हम नहीं लेते और लेते विए तो वो होना चाहिए हमारा B answer होना चाहिए और इसमें हम mark कर लेते दोस्तों A का होना चाहिए हमारा ये होना चाहिए B होना चाहिए ठीक है और आगे देखते दोस्तों हमारे पास है interactive communication अब देखिए interactive में मैंने आपको बताया था कि interact होते एक दूसरे के साथ है और इसके अंदर जो हमारा जो answer है वो थोड़ा सा लेट हो सकता है linear से linear से जल्दी होगा और transaction से थोड़ा लेट होगा यानि कि इन दोनों के बीच का जो communication होता है उसे हम क्या कहते है interactive communication कहते है अभी ये देखिए हमारा option number a member are given theme on which they are required to hold decision अब जैसे class के अंदर बेश बच्चे बैठे है और उनको कहें कि जल्दी से आप याद किजी हम आपसे दिपावली का परस्ताओ सुनने वाले हैं तो उनको हमने 10 मिनिट का time दे दिया तो वो क्या होगा interactive communication हम मुझे कह सकते हैं और आगे है दोस्तो ट्रांजेक्शनल communication अब इसके अंदर देखिए इसके अंदर मेरे ख्याल से आना चाहिए दोस्तो इसका option number three the principal of a college hold the staff a meeting for understanding their problem principal ने सभी जो staff है उनकी meeting बलाई है उनकी समस्याओं को सुनने के लिए अब देखिए समस्याओं सुनेंगे तो क्या होगा उनके अंदर transaction होगा एक दूसरी के अंदर कोई कुछ समस्याओं बताया और एक दूसरे के बीच में बोल भी सकते हैं अपनी समस्याओं को लेकर तो मेरे हिसाब से इस cancer इस तरीके से होना चाहिए दोस्तों यह इस cancer होना हमें समझ में आए तो वो हमें जरूर-जरूर बताना देखिए इन्हों नोगे क्या कहा है इन्हों ने कहा अब देखिए ये मेरे हिसाब से बाहर है क्योंकि linear communication के अंदर सीधा communication होता है लेकिन इसके अंदर क्या है कि जो college staff है वो अपने समस्याओं पर बातचित करने के लिए आए हैं तो मेरे हिसाब से ये नहीं होना चाहिए और साइद हो सके तो आप दोस्तों बताना इसके अंदर क क्या होना चाहिए क्या ये UGC का गलत है या सही है और आगे दोस्तों आगे तो कुछ नहीं इतना आज हमने बहुत सारे कोशन कर ली है communication के अंदर और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे ना तो इस वीडियो को लाइक जुरूर किया करो यार इससे हमारा उच्छा बनता है और आगे हमें प्रेणा मिलते कि हम आगे भी आप सभी के लिए ऐसे ऐसे content बनाए और एक बात का आप जरूर जवाब देना दोस्तों क्या हमें ऐसी वीडियो दवारा फिर बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए जो 10 के 10 टोपिक उन सभी की बनानी चा बनानी का बटन जरूर दवाएए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख़के थैंक्यू दोस्तों दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टड़ी नोर्स देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं विद टोपि आपको अलग लग किये हुए इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मौक टेस्ट देते हैं तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाट्टप नमर पर कॉंटक्ट कीजिए